नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूं मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs में। दोस्तों, एक सुंदर सी मेल हथेली, पुरुष जातक हैं आप और आज आपकी हथेली हमारे पास विश्लेषण के लिए है। सबसे पहले अगर हम हथेली का आकार देखते हैं तो पूरी तरह से आयताकार है और मस्तिष्क रेखा बहुत शानदार स्थिति में इस प्रकार से दिखाई दे रही है। हथेली की रंगत भी बहुत खूबसूरत है, बहुत शानदार दिख रही है। निश्चित तौर पे एक दार्शनिक किस्म का व्यक्तित्व आपका है, एक एनालिटिकल किस्म का व्यक्तित्व है और जिज्ञासु प्रवृत्ति के व्यक्ति आप हैं। ठीक है ना, जानने की, रहस्यमयी चीज़ों की और आपकी जिज्ञासा रहती है, तो जिज्ञासु भी हैं आप। आपका जो करियर रहने वाला है, जिसमें बोलने से बहुत ज़्यादा काम चलता हो या जिसमें मस्तिष्क से ज़्यादा काम चलता हो, ऐसा करियर आपके लिए बहुत ज़्यादा सुटेबल रहेगा। जीवन काल के छत्तीसवां वर्ष, जीवन काल का बयालीसवां वर्ष और जीवन काल का छप्पनवां वर्ष आपके लिए बहुत शानदार परिणाम लेके आएंगे और इन वर्षों में काफ़ी परिवर्तन की संभावना जीवन में रहेगी, जो अच्छे फल देते हुए दिखाई दे रहे हैं। दूसरी बात, अगर हम हथेली में देखते हैं, आपके कुछ खास प्रश्न हैं, बहुत महत्वपूर्ण हैं, उनको भी लेंगे। सबसे पहले थोड़ा एक नज़र मार लेते हैं, फिर आपके प्रश्नों को हम लेते हैं। यहाँ पे देखेंगे तो आपकी प्रमुख रेखाओं में से एक रेखा, जिसे हम हृदय की लकीर कहते हैं, बिल्कुल नीट एंड क्लीन है और कहीं ना कहीं जो है आपकी जो इंडेक्स की फिंगर है और आपकी मिडिल की फिंगर है उसकी तरफ बढ़ रही है। एक तो लंबी काफ़ी है, तो निश्चित तौर पे जो है आपकी जो आयु है वो बहुत लंबी है, अच्छी खासी है और स्वस्थ आयु यहाँ पे दिखाई दे रही है। दूसरा, ये दोनों के बीच में पहुंचने की कोशिश कर रही है और इस पे देवगुरु बृहस्पति का और शनि जो भाग्य स्थान है उसका प्रभाव पड़ रहा है। दोनों ग्रहों का बलाबल आ रहा है। निश्चित तौर पे इस कारण आपकी जो महत्वाकांक्षाएं हैं वो लगातार बढ़ रही है। आप अपने जीवन काल में बहुत बड़े महत्वाकांक्षी व्यक्ति हैं और आपकी सोच भी सकारात्मक ज़्यादा दिखाई दे रही है, बहुत आगे बढ़ने की यहाँ पे हो रही है।
गुरु का जबरदस्त प्रभाव पड़ रहा है, सीधा सीधा ज़्यादा इसका बल आ रहा है, जिसके कारण आपकी जो इच्छा है एक टॉप लेवल तक पहुंचने की यहाँ पे दिखाई दे रही है कि हो रही है। और यहाँ पे शनि का भी प्रभाव पड़ रहा है जो आपके कर्मों को देख रहा है, जिसके चलते अब लग रहा है कि आगे बढ़ने के लिए कितनी भी मेहनत करनी पड़े आप पीछे नहीं हटेंगे, करेंगे। कोई जुगाड़ लगाने को मिल जाए लगाएंगे, इन किन प्रकार जो भी आपसे हो जाए वो आप करेंगे। ये चीज़ यहाँ पे स्पष्ट दिखाई दे रही है। दूसरी बात अगर हम देखें तो यहाँ पे आपकी जो मस्तिष्क की लकीर है, ये मस्तिष्क की लकीर बहुत शानदार है। आपका बौद्धिक स्तर बहुत अच्छा है और एक विवेकवान व्यक्तित्व आपका है। हर समय कुछ ना कुछ सकारात्मक सोचते रहते हैं, जीवन काल के लिए योजनाएं बनाते रहते हैं और कहीं ना कहीं क्रिएटिव है, क्रिएटिविटी वाला व्यक्तित्व आपके अंदर दिखाई दे रहा है। और जीवन में आपको निश्चित ही लंबी यात्राओं का, सुखद यात्राओं का मौका भी मिलेगा और ये भी यहाँ पे स्पष्ट दिख रहा है। आपकी अगर हम जीवन की रेखा को देखें वो इस प्रकार से दिखाई दे रही है, केतु की तरफ आ रही है। अगर वर्तमान सिचुएशन को देखें, देखिएगा आपकी जो तरक्की यहाँ पे दिखाई दे रही है वो तरक्की जन्म स्थान से दूर दिखाई दे रही है। जन्म स्थान में रहकर आप बहुत ज़्यादा तरक्की नहीं कर पाएंगे। जीवन में बहुत अच्छी पोजीशन पे तो जाएंगे, बड़ी प्रगति भी करेंगे, लेकिन जीवन में उतार चढ़ाव भी बराबर रहेगा और संघर्ष भी आपके जीवन में कहीं ना कहीं बना रहेगा। इस चीज़ को ये आपकी रेखा दिखा रही है। यहाँ पे करियर और धन की रेखा बहुत सुंदर अवस्था में है, लेकिन एकाएक हृदय की रेखा में समाहित तो हो रही है, आगे बिल्कुल भी नहीं बढ़ रही है। ये सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट यहाँ पे दिखाई दे रहा है। जब ये रेखा हृदय रेखा में एकदम मिल जाए, आगे न बढ़े, तो इसके परिणाम बहुत अच्छे और संतोषजनक नहीं होते हैं, विशेषकर करियर और धन के मामले में। ऐसे लोगों के करियर में कभी भी स्टेबिलिटी नहीं आती है, स्थायित्व नहीं आता है। दूसरी बात है, अगर ये धन का मामला देखें तो धन के मामले में संघर्ष रहता है, धन में स्टेबिलिटी नहीं आती है। तो धन और करियर के मामले में स्टेबिलिटी नहीं दिखाई दे रही है अभी। उपाय दूंगा, जरूर करेगा, निश्चित ही थोड़ा समय लगेगा, लेकिन बहुत अच्छे परिणाम आपको दिखेंगे। ये रेखा अपने आप इधर तक आ जाएगी समय के बढ़ने के साथ साथ और बहुत शानदार परिणाम देगी। दूसरी बात, ऐसे लोग ज़्यादातर जल्दबाजी में और भावनाओं में आके गलत निर्णय ले लेते हैं और अपने पैर पे खुद कुल्हाड़ी मारते हैं। और फिर उस निर्णय के कारण इनकी जो डेवलपमेंट है, इनकी जो प्रोग्रेस है, वो बाधित हो जाती है और फिर उसको पाना बहुत कठिन हो जाता है। तो ये चीज़ यहाँ पे दिखाई दे रही है। कुल मिला के बात करूँ मैं, इसका बहुत ठोस उपाय आपको करना है। मैं ऑडियो के माध्यम से एक दिव्य योग ध्यान क्रिया, जो एक प्राणायाम है, एक आध्यात्मिक क्रिया है, व्यायाम भी उसको कह सकते हैं, व्यायाम भी है वो, और एक मेडिटेशन भी है, उसको आपको प्रॉपर करना है। साथ में रात्रि के समय का एक महालक्ष्मी का उपाय मैं दे रहा हूँ, उसको विधिवत तरीके से करेंगे तो निश्चित ही थोड़ा समय लगेगा, लेकिन बहुत शानदार और अच्छे परिणाम जीवन में आपको देखने को मिलेंगे। अब देखिएगा, यहाँ पे ये अर्ध विकसित एक एम का आकार बना रहा है और ये स्पष्ट कह रहा है, ये एम का जो आकार बन रहा है कि आपके जो पंच तत्व हैं, पंचभूत जिन्हें कहते हैं हम, फाइव एलिमेंट, जिनसे आपका शरीर बना हुआ है, शरीर के जो अवयव है, जो आपकी जो है शरीर के सातों चक्र है, आपके शरीर में जो सातों चक्र मौजूद है, आपकी जो पांच ज्ञान इंद्रियां हैं और पांच कर्म इंद्रियां हैं, उनके अनुसार अगर हम देखें तो आपके जो इष्ट देव हैं वो भगवान शंकर हैं, भगवान शिव हैं, और आपकी जो अधिष्ठात्री देवी हैं माँ पार्वती हैं। जीवन में जितना समर्पण रहेगा, जितना चरण पकड़ के रहेंगे, उतनी ही दिव्यता और भव्यता को आप प्राप्त करेंगे। दूसरी बात, ये रेखा जैसे ही हल्की भी आगे बढ़ेगी, उसी समय से और जीवन काल के पचपनवें वर्ष तक आप अच्छा खासा धन कमाएंगे अपने जीवन काल में और धनाढ्य व्यक्ति हो जाएंगे। यहाँ पे स्पष्ट दिखाई दे रहा है, अच्छा खासा धन कमाने वाले हैं आप, बड़े धनाढ्य व्यक्ति होंगे। और खासकर आपका भाग्य जो उदय हो रहा है धन और करियर के मामले में, उस शादी के बाद आप में धन में अचानक बहुत ज़्यादा वृद्धि हो रही है और शादी के बाद पूर्ण भाग्योदय दिखाई दे रहा है, ठीक है ना। और शादी के योग बन रहे हैं आपके पैंतीसवें और छत्तीसवें वर्ष में। ये दो वर्ष जो हैं, आप कोशिश करें तो निश्चित तौर पे जो है आपके शादी के शानदार योग बन रहे हैं। अब यहाँ पे देखिएगा एक चीज, एक रेखा यहाँ से आ रही है और इसको पूरा देखते हैं, एक रेखा यहाँ से आ रही है यहाँ तक और एक रेखा, अच्छा ये तो गुणा का चिन्ह है, ये अलग चीज है। ये जीवन काल में धर्म के प्रति आपको कट्टरता की ओर ले जाता है और ऐसी स्थिति को पैदा कराता है अध्यात्म के क्षेत्र में कि भविष्य में क्या घटित होने वाला है व्यक्ति को पहले ही उसका आभास हो जाता है। तो ये आपकी छठी इंद्री को विकसित करता है। तो ये बहुत सुंदर चीज है, बहुत अच्छी चीज है, इसका यही महत्व है। अब ये लकीर राहु की लकीर है। ये लकीर आपको परेशान कर सकती है, कदम कदम पर मुश्किलों का सामना करवा सकती है और जीवन में संघर्ष भर सकती है। और समय ये नज़दीक बता रहा है। तो क्या करना है आपने, मैं राहु का उपाय दे रहा हूँ, जरूर करिएगा। तो जो रोटी रोजगार को लेके, आजीविका को लेके, रुपये पैसों को लेके परेशानी बन रही है, वो धीरे धीरे ठीक हो जाएगी और जीवन में आपको शानदार परिणाम देखने को मिलेंगे। अब चलते हैं आपके कुछ मुख्य सवालों पे। पहला सवाल आपका जो मैंने संक्षिप्त रूप में देखा है, बाकी क्या लिखा है मुझे पता नहीं है, पढ़ने में नहीं आ रहा था वो, लेकिन आपका है कि शादी कब तक, एक्चुअल आपका यही बता रहा है। मैंने बताया है कि योग आपके शुरू हो गए हैं और ये दो वर्षों के अंदर अंदर आपकी शादी हो जानी चाहिए, ठीक है ना। आप मेहनत करें, आप शुरुआत करें, निश्चित तौर पे शादी के सुंदर योग बन रहे हैं। आपने लिखा है भविष्य कब तक बदलेगा। अब यहाँ पे देखिएगा, जो आपकी करियर और धन की रेखा है और जो आपका शुक्र से प्रभावित अंगूठा है, ये जीवन काल के चालीसवें वर्ष तक जीवन में संघर्षों को दिखा रहा है। और ये भी बता रहा है कि जल्दबाजी और भावनाओं में अगर काम किया तो धन हानि भी होगी। और व्यवसाय बड़ा सोच समझ कर करें, ना करें बयालीसवें वर्ष तक तो अच्छा है, और करते भी हैं तो पार्टनरशिप में ना करें। एक बात का ध्यान रखें, खूब मेहनत के बाद ही आपको धन मिलेगा। खासकर जीवन में धन कमाने की स्थिति लेट बन रही है। अगर महालक्ष्मी का सही उपाय कर दिया और दिव्य योग ध्यान कर दिया तो निश्चित रूप से ढाई वर्षों के बाद कहीं ना कहीं परिस्थितियाँ आपके अंडर में आनी बैठ जाएँगी। मानी जीवन काल के थर्टी एट, थर्टी सेवन और थर्टी एट के बीच में कहीं ना कहीं भविष्य बदलता हुआ दिखाई दे रहा है। और जैसे जैसे उम्र बढ़ रही है वैसे वैसे चीज़ें बेहतरीन स्थिति में आ रही हैं।
अब आपने लिखा है नंबर तीन, राजनीति में सफल होऊँगा या नहीं। देखिएगा, राजनीति में सफल होने के लिए चार ग्रह पुष्ट और सुंदर होने चाहिए। एक तो आपके दोनों मंगल, निश्चित तौर पे ये राजनीति के लिए बहुत सुंदर है। आपका बृहस्पति ये भी बहुत सुंदर अवस्था में है, आपका चंद्रमा ये भी बहुत अच्छा है, और आपका सूर्य, सूर्य में जो मछली का चिन्ह है ये अभी पूरा नहीं हुआ है। निश्चित तौर पे राजनीति के बहुत सुंदर योग है, बहुत अच्छे योग है, लेकिन करियर और धन की रेखा अगर आगे नहीं बढ़ती है तो ये योग धन हानि करा सकती है और कहीं ना कहीं उसमें जो यश की प्राप्ति होनी चाहिए उसमें अड़चने डाल सकती है। राजनीति के बहुत अच्छे योग हैं, लेकिन लक्ष्मी की पूजा जरूर करें और एक मैं दिव्य सूर्य क्रिया और सूर्य उपासना भी दूँगा, उसको भी जरूर करें, क्योंकि सूर्य से आप राजनीति में बहुत बढ़िया पद भी पाएँगे, बड़े सफल भी होंगे। बहुत अच्छे योग बन रहे हैं राजनीति के, अगर आप जाना चाहते हैं तो, लेकिन अभी थोड़ा सा रुकिएगा। अब आपने लिखा है चौथा सवाल, मेरे जीवन में लग्जरी है या नहीं। देखिएगा, अभी आपके जीवन को अगर हम देखें, लग्जरी किससे आती है? पैसों से आती है। किससे आती है? आपका करियर से आती है कि कहीं ना कहीं करियर इस प्रकार का हो कि जिसमें अच्छा खासा पैसा हो और उसमें लग्जरी आए। तो करियर और धन की रेखा आपकी अभी इस ओर नहीं ले जा रही है। हाँ, भविष्य के गर्त में बहुत कुछ है, निश्चित तौर पे आपको प्राप्त होगा, लेकिन वो अभी समय है। अब आपने पांचवा सवाल लिखा है, मैं अमीर बन सकता हूं या नहीं। बन तो सकते हैं, मेहनत करेंगे, चीज़ों को उभार कर लाएँगे तो बन सकते हैं, लेकिन अभी आपकी जो लक्ष्मी की रेखा है, करियर और धन की रेखा है, वो अभी आपको अमीरता की ओर नहीं ले जा रही है। अब आपने लिखा है छठवां क्वेश्चन, अपने विचारों को लोगों को समझा सकता हूं या नहीं। बिल्कुल आप समझा सकते हैं, क्योंकि अगर हम देखें आपका जो बुध का पर्वत है और आपका जो गुरु का पर्वत है, दोनों बहुत शानदार स्थिति में है। आपकी वाणी की शक्ति, आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स की क्षमता यहाँ पे ज़बरदस्त दिखाई दे रही है। आप लॉजिकल तरीके से अपनी बातों को दूसरों को समझा सकते हैं, स्पष्ट दिख रहा है। दूसरा, आपका बुध का पर्वत स्पष्ट कह रहा है कि जब आपकी करियर और धन की रेखा बहुत अच्छी हो जाएगी, आप इस पे मेहनत करेंगे, इसको आगे बढ़ा लेंगे, तो जिस भी काम में आप हाथ डालेंगे उसमें पूरी सफलता अर्जित करेंगे। हर तरह की परिस्थितियों को भली भांति समझने वाले व्यक्ति रहेंगे और जीवन में योजना बनाकर चलेंगे और उन योजनाओं में सफल भी होंगे। ज़्यादातर मामलों में जो कार्य आप प्रारंभ करेंगे उसे कभी भी अधूरे में नहीं छोड़ेंगे, पूरा अवश्य करेंगे और ये क्वालिटी आपके जीवन में चार चाँद लगाएगी। बुद्ध का पर्वत आप अगर खुद देखें, बहुत सुंदर और सही विकसित अवस्था में है। आप मनोवैज्ञानिक के क्षेत्र में भी माहिर होंगे। सामने वाले को किस प्रकार से प्रभावित करना है अच्छी तरह से जानेंगे और इसका फायदा जबरदस्त होगा। और देखिएगा, जीवन काल के बयालीसवें के बाद से अगर व्यापार में भी जाते हैं, बयालीसवें के बाद से व्यापार है, उससे पहले नौकरी वगैरह बहुत अच्छी है, तो बड़ी सफलता मिलेगी। और ये लचीला भी है, इसकी रंगत भी बहुत अच्छी है। ठीक समय की तलाश है आपको और समय का उपयोग पूरा पूरा करने में भी आपको माहिरता हासिल है। साथ में देखिए, ये उंगली सीधी खड़ी है और इस उंगली के पहले पूर्व तक पहुँच रही है, ये जबरदस्त है। ऐसे व्यक्तियों की कम्युनिकेशन स्किल्स शानदार रहती हैं। आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स भी बहुत शानदार है। दूसरी बात है, करियर और धन की रेखा स्पष्ट और बड़ी हो, सुंदर हो, और जिस प्रकार से ये योग बन रहा है, ऐसा व्यक्ति उत्कृष्ट व्यापारी होता है। नौकरी कर रहा हो, चाहे सरकारी हो या प्राइवेट हो, अधिकारी लेवल का व्यक्ति होता है। जीवन में निश्चित ही उच्च वर्ग का व्यक्तित्व रहेगा, श्रेष्ठ और सफलतम व्यक्ति होंगे, क्योंकि आपके अंदर अपने बलबूते पे कुछ करने वाला गुण है। और जब कनिष्ठिका अपने स्थान पे लंबवत खड़ी होने, ऐसा व्यक्ति स्वयं उद्यमी तो होता है, कुछ ऐसे करने की फितरत में रहता है जिन अच्छे कर्मों के लिए लोग उन्हें सदैव याद रखें। तो ये चीजें बहुत अच्छी हैं आपके अंदर। मान सम्मान और सफल जीवन होगा कि नहीं, आपका अंतिम और सबसे जोरदार क्वेश्चन है। देखिएगा, यहाँ पे अगर हम सूर्य को देखें, मान सम्मान और सफल जीवन के लिए सूर्य का शानदार होना जरूरी है। धीरे धीरे ये मछली का आकार बड़ा होता हुआ दिखाई दे रहा है। जब ये पूर्ण हो जाएगा और कम से कम अड़तीसवें वर्ष में ये पूर्ण हो जाएगा, स्पष्ट हो जाएगा। अगर आप उस समय राजनीति में चले जाते हैं तो उसमें भी बहुत बड़ी सफलता मिलेगी आपको।
यश की प्राप्ति होगी आपको। अपने कर्मों के कारण श्रेष्ठ सफलता मिलेगी, एक सफल जीवन होगा, मान सम्मान और जीवन जो है शानदार स्थिति में आएगा। बड़ा घर, बड़ी गाड़ी स्पष्ट दिखाई दे रही है। मछली का चिन्ह आर्थिक तौर पे भी बहुत मजबूत करता है, तो यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है। साथ में देखिएगा ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है इसकी तरफ, तो यश पाने की हमेशा इच्छा रहेगी, चाहे कितना भी पा लिया हो तो भी और पाने की इच्छा हमेशा बनी रहेगी। मान सम्मान और प्रतिष्ठा पाने की इच्छा रहेगी और अपने कार्यों में विस्तार पाने की बहुत ज़्यादा इच्छा रहेगी। बृहस्पति की उंगली से बड़ी है, मिडिल फिंगर से छोटी, ये और भी अच्छा है। हमारा हस्तरेखा का शास्त्र का पौराणिक शास्त्र कहता है कि ऐसा व्यक्ति अपने जीवन काल में यश की प्राप्ति करता है। निश्चित ही आप यशस्वी होंगे। समाज में मान प्रतिष्ठा यश पाने वाले, फेम पाने वाले होंगे और अपने जीवन में सफलतम व्यक्ति होंगे, ये यहाँ पे कह रहा है। दूसरी बात, आपके अंदर रिस्क लेने की क्षमता, जोखिम उठाने की क्षमता और उसमें कहीं कोई नुकसान हो भी जाए तो गिरकर पुनः उठने की क्षमता भी जबरदस्त है और इसका लाभ आपको शानदार मिलेगा। राजयोग बन रहा है आपका। देखिएगा, शिक्षा का क्षेत्र है, इंजीनियरिंग का क्षेत्र है, चिकित्सा का क्षेत्र है, मैनेजमेंट का क्षेत्र है, वाणिज्य का क्षेत्र है, कानून का क्षेत्र है, राजनीति का क्षेत्र है। इन क्षेत्रों में करियर और धन की रेखा मजबूत होने पर अगर आप प्रयास करते हैं तो बहुत बड़ी कामयाबी आप हासिल करेंगे। स्पष्ट कह रहा है, राजयोग का पूरा भोग आपको मिलने वाला है। मिडिल फिंगर आपकी सही स्थिति में एक एक्चुअल अनुपात में खड़ी है। आपकी मानसिक क्षमता बेहतरीन है। साथ में देखें तो लीडरशिप की क्वालिटी आपके अंदर है और आपकी आध्यात्मिक क्षमता भी जबरदस्त रहेगी, ये बता रहा है। स्वाभिमानी रहेंगे, विवेक बहुत अच्छा रहेगा, दूसरों की मदद करने की भावना रहेगी, बुद्धि बहुत अच्छी रहेगी और भाग्य पूरा साथ देता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ये है आपकी हथेली। एक सुखद जीवन जीने की चाह रहेगी और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व तो रहेगा, लेकिन जल्दबाजी में लिया गया निर्णय आपको नुकसान देगा। आप अपने निर्णयों के कारण आप अपना खुद का नुकसान भी करेंगे, ये यहाँ पे बता रहा है। यहाँ पे अगर हम देखें तो अभी कुछ समय तक कोई ना कोई चिंता बनी रहेगी और संघर्ष भी जीवन में बराबर रहेगा, ये स्पष्ट कह रहा है। लेकिन समय के साथ साथ चीजें बेहतरीन अवस्था में आएगी।
धीरे धीरे वर्टिकल लाइनें जन्म ले रही है, अपने कार्य के प्रति जुझारूपन रहेगा। जिस कार्य को हाथ में ले लेंगे जब तक पूरा नहीं होता है तब तक छोड़ेंगे नहीं, और ये क्वालिटी आपको बहुत फायदा देने वाली रहेगी। शुक्र का पर्वत बहुत सुंदर है, अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने को सज संवार कर रखना, ये चीज़ें ज़्यादा रहेंगी। नई चीज़ों के प्रति बहुत ज़्यादा रुझान रहेगा, चाहे नई प्रकार का फैशन हो, नई प्रकार के कपड़े हों, मार्केट में नई प्रकार की टेक्नोलॉजी हो, और भौतिक सुख सुविधाओं की तरफ बहुत ज़्यादा आकर्षण रहेगा। आपकी बातों से भी झलक रहा है, अल्ट्रा लग्जरी, लग्जरी जीवन के प्रति आकर्षण रहेगा और उसको पाने के लिए प्रयत्न भी करेंगे। और निश्चित ही करियर और धन की रेखा के सुंदर और पुष्ट होने पर ये शुक्र आपको चमक देगा, नाम और यश देगा, ग्लैमर देगा, आप चकाचौंध रहेंगे। ये भी स्पष्ट तरीके से ये यहाँ पे कहता हुआ दिखाई दे रहा है। निम्न मंगल और उच्च मंगल देखें तो पराक्रम बहुत अच्छा है और एनर्जेटिक स्वभाव यहाँ पे दिखाई दे रहा है। आपका बृहस्पति भी बहुत सुंदर अवस्था में है। अगर यहाँ पे इस प्रकार का मछली का चिन्ह बन जाता है तो दिन दूनी रात चौगुनी उन्नति होगी। जहां सांसारिक सुख बहुत अच्छा मिलेगा वहां पारिवारिक सुख भी शानदार मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। आपका शनि भी बहुत सुंदर है, शानदार परिणाम देता हुआ दिखाई दे रहा है। ये अभी पूरा नहीं हुआ है, अगर ये पूरा होता है तो बहुत शानदार, इससे बड़ी कोई चीज नहीं है। हाँ, अभी आपका सूर्य पूरी तरह से फलित अवस्था में नहीं है, जिसके कारण जितना आप प्रयास कर रहे हैं वो प्रयास पूरी तरह से सफल नहीं हो पा रहे हैं। जो आपके अंदर क्वालिटी है, जो आपके अंदर योग्यता है, वो चीजें उभर नहीं रही हैं, निखर के जिस प्रकार से आनी चाहिए थी नहीं आ पा रही है वर्तमान में। जो आप मेहनत कर रहे हैं, जो परिश्रम कर रहे हैं, उसका जो पूरा श्रेय है, जो पूरा क्रेडिट है, वो आपको नहीं मिल पा रहा है। सीधी सी बात कहूं तो एक सहजता से, एक सरलता से आपको रास्ता ही नहीं मिल पा रहा है जिस प्रकार से मिलना चाहिए, क्योंकि आपका सूर्य स्पष्ट तरीके से कह रहा है कि आपकी जो शारीरिक चक्र है वो सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में नहीं है, जिसके कारण इसका प्रभाव आपके जीवन के तमाम आयामों पे पड़ रहा है। कहीं ना कहीं आपका शारीरिक स्वास्थ्य, आपकी जीवन की वास्तविक खुशहाली, आपके जीवन का उत्साह, आपकी जीवन की ऊर्जा, ये चीज़ें थोड़ा हल्की सी अनबैलेंस होने की ओर इशारा कर रही है।
मैं आपको एक दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूं, सूर्य उपासना दे रहा हूं, जरूर करिएगा। अगर आप वो चीजें करते हैं तो धीरे धीरे आप देखेंगे आपके जो शारीरिक चक्र हैं वो सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में आ जाएंगे और उसका प्रभाव आपके जीवन के तमाम आयामों पे सकारात्मक पड़ेगा, पॉजिटिव पड़ेगा। जहां आपकी शारीरिक सेहत बेहद अच्छी होगी, वहीं आपका मानसिक संतुलन परफेक्ट होगा और आपका जीवन बड़ा सहजता से चलेगा। फिर चाहे शारीरिक स्वास्थ्य हो, जीवन की वास्तविक खुशहाली हो, जीवन का उत्साह हो, ऊर्जा हो, इन चीज़ों की आपको चिंता नहीं करनी पड़ेगी। ये चीज़ें हमेशा आपके साथ होंगी। और धन के मामले में अमीर लोगों की गिनती में आप आएंगे और यश की खूब प्राप्ति होगी, ये स्पष्ट कह रहा है। लेकिन इसके लिए मेहनत जरूरी है। इन चीज़ों के बारे में हमने देख लिया है। चंद्रमा धीरे धीरे अच्छी स्थिति में आ रहा है। ये जहां धर्म के लिए अच्छा है, यात्राओं के लिए अच्छी सूचना दे रहा है, वहीं आपका मन बहुत अच्छा रहेगा, मजबूत रहेगा, इस और भी इशारा कर रहा है। आपका कॉन्फिडेंस लेवल भी धीरे धीरे परिपक्व अवस्था में आ रहा है, स्ट्रांग हो रहा है, ये स्थिति को दिखा रहा है। यहाँ पे इसकी वजह से शरीर में अगर कोई समस्या बन भी जाती है तो इसकी वजह से निश्चित तौर पे मन मजबूत रहेगा। और ये जितनी मजबूत अवस्था में आएगा, आपका पाचन तंत्र भी ठीक रहेगा, शरीर का हार्मोनल सिस्टम भी बढ़िया रहेगा और आपके अंदर हमेशा क्रिएटिविटी रहेगी, आप क्रिएटिव ज़्यादा रहेंगे, छल कपट से दूर रहेंगे और कहीं ना कहीं सकारात्मक सोच ज़्यादा बनी रहेगी। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूं, करने की कोशिश करें, बहुत अच्छा लाभ आपको प्राप्त होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।